प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी हेतु आयुक्तालय कॉलेज शिक्षा राजस्थान जयपुर द्वारा निर्मित YouTube channel Gyan Sudha success Sathi पर आपका स्वागत है। हिंदी विषय के अंतर्गत हम निरंतर बात कर रहे हैं पद्मावती समय की। पद्मावती समय के आ, से संबंधित इस अगले वीडियो में हम कुछ और पदों के बारे में बात करेंगे पद्मावती समय से संबंधित। आइए देखते हैं कौन से पद हैं। पद संख्या साठ है। बज्जिए घोर निशान रान चौहान चहो दिसी, सकल सूर सामंत समरी बल जंत्र मंत्र तस, उठी राज पृथ्वीराज बाग मनो लग वीर नट, कढ़त तेग मनो बेग लगत मनो बीज झट घट, थकी रहे सूर कौतिक गगन रगन मगन भई श्रोण धर, हर हर्षी वीर जग्गे हुलस हुरव रंग नवरत्वर। ये बहुत बहुत ही लोकप्रिय पद है पद्मावती समय का, और इसके माध्यम से कवि चंद बरदाई जो हैं वो शहाबुद्दीन गौरी और पृथ्वीराज की सेना के मध्य युद्ध का वर्णन कर रहे हैं। विशेष रूप से इसमें राजा पृथ्वीराज के युद्ध कौशल का, उनके शौर्य का, उनकी वीरता का वर्णन यहाँ पर कवि कर रहे हैं। वो क्या कहते हैं, बज्जिए घोर निशान कि दोनों ओर के घनघोर नगाड़े जो हैं वो बजने लगे। रान चौहान चहो दिसी, और इस तरह से दोनों सेनाएं जो हैं वो आमने सामने हुई और उन दोनों सेनाओं के मध्य जो है वो युद्ध होने लगा।
शत्रु पक्ष की सेना ने पृथ्वीराज को चारों दिशा से घेर लिया।
सकल सूर सामंत समरी बल जंत्र मंत्र तस, पृथ्वीराज की सेना के सभी शूर वीर सामंत योद्धाओं ने समरी बल जंत्र मंत्र तस स्मरण किया अपनी शक्ति का। जंत्र मंत्र तस, जो भी उनके पास ताकत थी, जो भी उनके पास रण कौशल था, उपाय थे, तरीके थे युद्ध में शत्रु को पराजित करने के, उन सभी का उन्होंने स्मरण किया, उन्हें याद किया, उन्हें रिकॉल किया। और वो कहते हैं उठी राज पृथ्वीराज बाग मनो लग वीर नट, और राजा पृथ्वीराज जो हैं इस तरह से उठकर, तन कर, सीधे होकर, अपनी पीठ को सीधा करके उन्होंने घोड़े पर अपने आप को तन कर स्थापित किया कि बाग मनोलग वीर नट, और इस तरह से घोड़े की लगाम को कसकर थामा और अपने आप को युद्ध के लिए तैयार किया, जैसे कोई वीर कुशल नट जो है वो अपने कर्तव्य के लिए अपने आप को एकाग्रचित करता है, अपने आप को पूरी तरह से झोंकता है, उसके लिए तत्पर करता है, उसका, उसके लिए राजा पृथ्वीराज जो हैं वो अपने आप को मानो तैयार करते हैं युद्ध के लिए उसी प्रकार से। कड़त तेग मनोबेग लगत मनोबीज झटघट, और जैसे ही वो अपनी तलवार को निकालते हैं वेग के साथ में, बड़े तीव्र वेग के साथ में तलवार को निकालते हैं, तो ऐसे लगता है कि मानो बिजली झट एकदम से चौंक जाती है। बिजली झट घट तुरंत बिल, बिल्कुल त्वरित गति से जैसे बिजली की जो किरणें हैं वो कौंध जाती हैं, वैसे ही राजा पृथ्वीराज जब अपनी म्यान से तलवार को एक का एक निकालते हैं खींचकर, तो बिजली के समान चमकती है। इन पृथ्वीराज द्वारा अपने आप को इस तरह से युद्ध के लिए तैयार किया जाता देखकर जो आकाश में विद्यमान सूर्य है वो भी थक जाता है। कौतिक गगन, आकाश में विद्यमान सूर्य भी कौतूहलवश थक जाता है और बिल्कुल उसको ऐसे लगने लगता है कि अब राजा पृथ्वीराज जो है वो बहुत भयंकर युद्ध करने वाले हैं और वो भी मानो भयभीत हो जाता है। रगन मगन भई श्रोणधर, और आसपास की सारी धरती और सारी भूमि जो है वो रक्त से रगन मगन हो जाती है, लिप्त हो जाती है। हर हर्षी वीर जग्गे हुलस हुरव रंग नवरत्वर, और इस तरह से शिवजी के वीर सभी हर्षित होकर बड़े उल्लास के साथ युद्ध में अपने आप को झोंक देते हैं और युद्ध की उत्तेजना के कारण उनके मुख जो है वो लाल रंग के हो जाते हैं और मुख से उनके हुंकार निकलती है, जोर से गर्जना करते हुए लाल मुख।
क्रोध से भरकर उत्साह के साथ में युद्ध के लिए पूरी तरह से तत्पर हो जाते हैं। उनके मुख से भी हुंकार निकलती है, मानो वो जोर से भरे हुए हैं। तो यह पद्मावती समय का बहुत ही लोकप्रिय पद है। बाग मनो लग वीर नट उत्प्रेक्षा अलंकार है। इसी तरह से लगत मनो बीज झट घट पदमैत्री है। थकी रही सूर कौतिक गगन रगन मगन भई श्रोणधर पदमैत्रयी है। और इसी के साथ में इसमें अतिशयोक्ति अलंकार भी है, अनुप्रास अलंकार भी है। और अपने आप में इन सारी विशेषताओं के कारण जो है यह पद बहुत ही लोकप्रिय माना जाता है। मन के से वेग, कड़त तेग मनोवेग लगत मनोबीज, बड़ी सुंदर उपमा जो है वो लेखक ने दी है।
अगला पद देखते हैं कौन सा है, पद संख्या इकसठ इकसठ है। हुरव रंग नवरंत वर्ण भयो जुद्ध अतिचित, निस्वासर समझी न परत, न को हार न जित। युद्ध चल रहा है और कवि चंद जो है पृथ्वीराज चौहान और शहाबुद्दीन गौरी के मध्य हुए भयानक युद्ध का, संग्राम का वर्णन, यथार्थ वर्णन यथार्थ वर्णन प्रस्तुत करते हुए कहते हैं कि उस युद्ध में हुरव रंग नवरंत बर, उत्साह के कारण सभी योद्धाओं के मुख पर नए खून की लालिमा, नवरंत वर, नए खून की लालिमा, नए रक्त की लालिमा छाई हुई है। और भयो युद्ध अतिचित, और वे सभी जो हैं अत्यंत चित्त के साथ, बहुत लगन के साथ, पूरे जोश के साथ में, पूरे समर्पण भाव के साथ में युद्ध कर रहे हैं और उनके मुख पर उत्साह के कारण जो नए खून की लालिमा छाई हुई है, कहने का तात्पर्य क्या है कि उनके मुख लाल हो उठे हैं। और निस्वासर समुझी न परत न को हार न जित, और इतना भयंकर युद्ध वहाँ हो रहा है कि वहाँ दिन और रात के मध्य अंतर भी समझ में नहीं आ रहा है, अंतर भी प्रतीत नहीं होता है। दोनों ही पक्ष इतने प्रबल हैं, इतने युद्ध करने में प्रवीण हैं कि न तो उनमें से कोई जीतता है और न कोई, न को हार न जीत, न किसी की हार होती है न किसी की जीत होती है। दोनों पक्ष जो हैं समान रूप से उत्साह एवं वीरता के साथ में एक भी कदम पीछे हटाए बिना बराबर युद्ध करते हैं और युद्ध में अपना सब कुछ दांव पर लगाकर जीत के लिए प्रयास कर रहे हैं और अपने पक्ष की सेना को जिताने के लिए पूरा जोर लगा रहे हैं।
निसी वासर समझो न परत, इस पंक्ति के अभिप्राय को राजनाथ शर्मा जी ने इस प्रकार स्पष्ट किया है और वो उचित भी प्रतीत होता है। वो कहते हैं कि युद्ध क्षेत्र में हाथी घोड़ों के इधर उधर दौड़ने तथा योद्धाओं के पैरों में पैरों के कारण इतनी धूल उड़ रही थी कि वह ऊपर उठकर आकाश में छा गई थी, जिससे सूर्य और आकाश दोनों ही ढक गए थे। परिणाम स्वरूप वहाँ संध्या काल का सा धुंधला वातावरण छा गया था। धूल की अधिकता के कारण सूर्य का प्रकाश नीचे धरती तक नहीं आ पाता था। इस कारण वहाँ न तो यह मालूम पड़ता था कि दिन है और न ही यह विदित होता था कि रात्रि है। तो इस तरह से ये जो व्याख्या राजनाथ शर्मा जी ने की है इस पंक्ति की, वो अपने आप में बिल्कुल समुचित प्रतीत होती है। आइए आगे बढ़ते हैं, पद संख्या बासठ की बात करते हैं। वह पद है इस प्रकार से, न को हार नह जित रही न रही सूरवर, धर ऊपर भर परत गरत अति जुद्ध महाभर, कहो कमंद कहो मत कहो कर चरण अंतरुरी, कहो कंद वही वेग कहो सिर जुट्टी फुट्टी उर, कहो दंत मत है शुर शुपरी कब कुंभ ब्रसुंड रुंड सब, हिंदवान रान भय भान मुश गहिय तेग चौहान जब।
इस पद में भी प्रसंग वही है, दोनों सेनाओं के बीच के युद्ध की स्थिति का वर्णन किया है कवि ने। और कवि कहते हैं कि पृथ्वीराज चौहान और शहाबुद्दीन गोरी की सेनाओं के मध्य जो युद्ध हो रहा था उसमें न तो कोई हारता था और न ही कोई जीतता था। दोनों पक्ष इतने प्रबल हैं, इतने मजबूत हैं कि न कोई हार रहा है और न ही किसी की जीत हो रही है। दोनों अपनी अपनी शक्ति का प्रदर्शन करते हुए अपराजेय खुद को प्रमाणित कर रहे थे। न को हार न जीत रहे ही न रहे ही सूरवर, और वो शूरवीर युद्ध में इतने जुटे हुए हैं कि रोकने पर भी नहीं रुकते हैं। रही, रहने पर, रोकने पर, मना करने पर भी रुकते नहीं हैं और वो उतनी ही तत्परता के साथ में युद्ध में रत हैं, दोनों युद्ध में जुटे हुए हैं। और उनके मानस पर युद्ध का उन्माद छाया हुआ है, इतना उन्माद छाया हुआ है कि रोकने पर भी वो रुकते नहीं हैं। धर ऊपर भर परत करत अति युद्ध महाभर। महाभर, महाभट, भट मतलब योद्धा या सैनिक। तो वो वीर योद्धा एक के बाद एक जो है वो धरती पर गिर रहे हैं, कट कट कर धरती पर गिर रहे हैं, शहीद हो रहे हैं, लेकिन आहत हो रहे हैं, घायल हो रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वो योद्धा जो हैं वो उस युद्ध भूमि से एक इंच भी हटने के लिए तैयार नहीं है और अपने अपने सेना के लिए वो अत्यंत भयानक युद्ध करने में लगे हुए हैं और शत्रुओं के विरुद्ध अपनी शक्ति का प्रदर्शन कर रहे हैं। कहूँ कमंद कहूँ मथ, कहूँ कर चरण अंतरुरी। इस तरह से वहाँ पर जब योद्धा घायल होकर गिरते हैं तो किसी का वहाँ पर धड़ पड़ा हुआ है, कहीं पर मस्तक पड़े हुए हैं, कहीं हाथ है, कहीं पैर पड़े हुए हैं। यहाँ पर अब उन्होंने विभत्स रस का भी वर्णन किया है। और जब हम ये कहते हैं कि पद्मावती समय में या पृथ्वीराज रासो में कौन सा रस प्रधान है या कौन सा रस योजना की बात जब हम करते हैं तो रस योजना के अंतर्गत हमें यह ध्यान रखा रखना होगा, इस तरह की पंक्तियों में विभत्स रस की भी योजना कवि ने की है। जहाँ युद्ध का वर्णन है वहाँ करुण रस और विभत्स रस जो है वो स्वतः ही संचरित होता है। तो यहाँ पर भी विभत्स रस का वर्णन करते हुए कवि बताते हैं कि युद्ध में कहीं किसी का धड़ पड़े हुए हैं, कहीं मस्तक पड़ा है, कहीं पर हाथ है, कहूँ करण, कहीं पर कर है, कहीं चरण, कहीं चरण है, कहीं पैर है, अंतरूरी, कहीं पर युद्ध क्षेत्र में उन योद्धाओं के आंतड़ियां बिखरी हुई हैं। कहूँ कंद वही तेग, <clears throat> कहीं किसी का कंधे को काटती हुई तलवार जो है वो पार हो जाती है, कंधे को भेद देती है। कहूँ सिर जुट्टी फुट्टी उर, और कहीं पर शत्रुओं के परस्पर सिर आपस में टकराते हैं और इस तरह से हथियार की चोट खाकर उनके जो सीने हैं, जुट्टी फुट्टी उर, उनके जो हृदय हैं, जो वक्ष स्थल है वो फट जाते हैं, वो वहाँ से भेद दिए जाते हैं। और कहूँ दंत मंत है शुर शुपरी, कहीं पर हाथियों के टूटे हुए दांत दिखाई पड़ते हैं, कहीं पर घोड़ों के खुर और खोपड़ियाँ पड़ी हुई हैं, कुंभ भ्रसुंड रुंड सब। इस तरह से वहाँ पर युद्ध इतना भयंकर हो गया है कि वहाँ पर मस्त हाथियों के टूटे हुए दांत दिखाई पड़ते हैं, घोड़ों के खुर दिखाई पड़ते हैं और घोड़ों के सिर इधर उधर छितरे हुए बिखरे हुए दिखाई पड़ते हैं। और कहीं हाथियों के मस्तक कुंभ भ्रसुंड, कहीं हाथियों के मस्तक, कहीं उनके मस्तक के साथ में सूंडें उनकी पड़ी हैं, कहीं धरती पर उनके धड़ पड़े हुए हैं। इस तरह से राजा पृथ्वीराज चौहान जब अपने हाथ में तलवार पकड़ते हैं तो क्रोध के कारण उनका मुख सूर्य के समान तेजस्वी हो उठता है, दैदीप्यमान हो उठता है और क्रोध में उनका मुख जो है वो अद्भुत आभा से दमकने लगता है। क्रोध के कारण उनके मुख की आभा और ज़्यादा बढ़ जाती है, सूर्य के समान तेजस्वी हो जाती है। तो पूरे पद में यहाँ पर अतिशयोक्ति भी है, पदमैत्रेय भी है और अनुप्रास अलंकार भी है। युद्ध का बहुत ही सुंदर और सजीव चित्रण किया है, अद्भुत रस भी है, विभत्स रस भी है और कविता में जो युद्ध की भयानकता और युद्ध क्षेत्र की जो स्थिति है उसका सजीव चित्रण यहाँ पर कवि ने किया है। वीर, भयानक और विभत्स, वीर, भयानक और विभत्स तीनों ही रस उन्होंने इसमें संचरित किए, कर, कर पाने में वो सफल हुए हैं। और चंद बरदाई जो कवि हैं उन्होंने युद्ध के अनुमाद का बहुत ही सुंदर तरीके से चित्रण किया है, अद्भुत वर्णन किया है। ऐसे वर्णन जो हैं बहुत विलक्षण हैं, बहुत कम देखने को मिलते हैं। युद्ध स्थल के इतने सजीव चित्रण जो हैं वो बहुत कम देखने को मिलते हैं। इस तरह से जिस भाषा का प्रयोग किया है वो अपने आप में वीर रस के पूरी तरह से अनुकूल है और ओज गुण प्रधान और प्रसंगानुकूल भाषा का प्रयोग किया है। तो हमें ये ध्यान रखना होगा कि यहाँ पर वीर रस, भयानक और विभत्स तीनों ही रसों का संचार करने में कवि जो है वो पूरी तरह से इस पद में सफल हुए हैं। अगला पद देखते हैं क्या है। अगले पद में वे कहते हैं, गही तेग चहुआन हिंदवान रान, गजम जूथ परिकोप केहरी समान, करे रुंड मुंड करी कुंभ फारे, बरम सूर सामंत हुंकी गर्ज भारे। इस तरह से राजा पृथ्वीराज चौहान जब अपने हाथ में तलवार को धारण करते हैं तो उसके बाद क्या होता है उसका उल्लेख युद्ध भूमि पर इस चीज़ का उल्लेख उन्होंने यहाँ पर किया है। वो कहते हैं, गही तेग चौहान हिंदवान रानम, हिंदुओं के राजा पृथ्वीराज चौहान ने अपने हाथ में तलवार पकड़ी और गजम जूथ, परिकोप कहरी समान। गजम हाथी जूत समूह, हाथियों के समूह पर वह टूट पड़े। कैसे? कहरी समान, शेर के समान। जैसे शेर जो है वो हाथियों के झुंड पर आक्रमण करता है, बहुत निर्दयता के साथ में, बहुत कठोरता के साथ में टूट पड़ता है हाथियों के समूह पर। ठीक वैसे ही राजा पृथ्वीराज ने अपने हाथ में तलवार पकड़ी और शत्रुओं के हाथी के समूह पर वो सिंह के समान, केहरी के समान टूट पड़े। करे रुंड मुंड करी कुंभ फारे, और फिर उनकी तलवार इतनी तीव्र गति से चलने लगी कि उन्होंने शत्रुओं के जो शत्रुओं को काट काट कर उनको रुंड मुंड कर डाला। किसी का धड़ अलग कर दिया, किसी का मस्तक अलग कर दिया और हाथियों के मस्तक को कुंभ फारे। कुंभ मतलब यहाँ हाँ, जहाँ पर भी आया है, इससे पहले पद में भी आया है, कुंभ से मतलब है हाथियों का मस्तिष्क, मस्तिष्क जो है उसको भी उन्होंने फाड़ डाला। और बरम सूर सामंत हूँ की गर्ज भारे, और हाथियों पर सवार योद्धाओं को मारकर उनके सिर को धड़ से अलग कर दिया और हाथियों के मस्तक फाड़ डाले। और उनके जो श्रेष्ठ शूरवीर सामंत थे वो अपने राजा पृथ्वीराज चौहान को इतनी तीव्र गति से उनकी चलती तलवार और उस चलती तलवार के परिणाम स्वरूप शत्रु पक्ष के सैनिकों, योद्धाओं और हाथियों की हो रही इतनी विनाश को देखकर वे सारे युद्ध भूमि में एक नए उत्साह से भर गए और बहुत भयंकर गर्जना करते हुए, हुंकार करते हुए अपने राजा का साथ देने लगे और युद्ध भूमि में पूरी तत्परता से युद्ध करने लगे। इस तरह से इस इस पद में भी भयानक चित्र उन्होंने युद्ध के प्रस्तुत किए हैं और भयानक रस का वर्णन है और भाषा जो है वीर रस के अनुकूल है और इसमें अनुप्रास है, उपमा है, निदर्शना अलंकार भी इसमें प्रयुक्त हुआ है। तो यहाँ पर कवि ने फिर से युद्ध का बहुत ही सजीव चित्रण किया है। अगला पद देखते हैं कौन सा है। करी चीह चिक्कार करी कल्प भग्गे, मदम तज्जिय लाज उमंग मग्गे, दौरी गज अद चौहान केरो, घेरिय गिरदम चिहु चक्क फेरो। इस तरह से राजा पृथ्वीराज जो हैं वो शहाबुद्दीन गौरी की सेना के हाथियों पर जब आक्रमण करते हैं तो वहाँ पर कैसी भगदड़ मचती है, इसका उल्लेख इन पंक्तियों में किया गया है। करी चीह चिक्कार करी कल्प भग्गे, इस तरह से पृथ्वीराज ने शहाबुद्दीन गौरी की सेना के हाथियों के झुंड पर जब आक्रमण किया तो मार काट मचाई वहाँ पर, तो वहाँ पर क्या हुआ, हाथियों की सूंड जो है काट डाली, कहीं पर उनके कुंभ स्थल को काट दिया, मस्तक स्थल को काट दिया। तो हाथी क्या हाथी क्या करने लगे, करी चीह चिक्कार करी कल्प भग्गे, वो कलपते हुए बहुत दर्द में भागने लगे, चीख चिक्कार करते हुए, चीखते चिल्लाते हुए, चीत्कार करते हुए भागने लगे। मदम तजी लाज उमग मगे, और मद तजने, मद को जो उन्होंने था वे अपने मद को भूल गए, अपनी मस्ती अपने उनके कुंभ स्थल से कहते हैं कि मद झरता रहता है हाथियों के, जो श्रेष्ठ हाथी होते हैं उनके कुंभ स्थल से, तो वो उस मद झरने की प्रक्रिया से अलग हो गए और अपनी मस्ती को भूलकर लाज उमंग मग्गे और अपने अपने आप को बचाने की उमंग में वो उनकी जो है लार टपकने लगी, भूलकर लार टपकाने लगे। मतलब जो एक मस्ती थी वो उनकी मस्ती समाप्त हो गई और अब वो उनको उनकी जान के लाले पड़ गए। दोरी गज अध चहुआन केरो, और जैसे ही सभी हाथियों के समूह जो हैं वो अपनी जान बचाने के लिए उधर उधर दौड़ने लगे, रास्ते जिधर मुंह मिला उधर, जिधर रास्ता मिला उधर मुंह उठाकर दौड़ने लगे, तो यह देखकर पृथ्वीराज चौहान ने उन हाथियों को दोरी गजम अंध चहुआन केरो, राजा पृथ्वीराज चौहान जो है उन्होंने उनका पीछा किया, उनको उकसाया और वे सारे उन्मत्त होकर अंधे के समान, अधम अंधे होकर के समान उन्मत्त होकर जो है वो भागने लगे और उन हाथियों को चारों ओर से पीछा करके उन्हें चारों चारों ओर से पृथ्वीराज चौहान ने उनको घेर लिया और उन हाथियों के भागने से वहाँ इतनी भगदड़ मच गई कि उसके कारण बहुत धूल उड़ने लगी और घेरिए गिरदम चीहू चक फेरो, और चारों ओर इतनी धूल उड़ने लगी जिसके कारण उन्हें दिखाई देना बंद हो गया और उसी धूल के घेरे में वे हाथी जो हैं चारों ओर चक्कर काटने लगे और उन्हें निकल भागने का कोई भी रास्ता दिखाई नहीं दिया। घेरिए गिरदम चीहू चक मतलब क्या है कि पृथ्वीराज चौहान ने बड़ी चतुराई के साथ सारे हाथियों में भगदड़ मचा दी, उनको उन्मत्त कर दिया, वो अंधों के समान इधर उधर भागने लगे। फिर उनके ही भागने से जो धूल उड़ी उसने चारों तरफ इतना चक्कर बना लिया, चारों ओर चक्रव्यूह सा बना लिया और चक्रव्यूह के अंदर भागते भागते हाथी जो हैं वो चिंगाड़ रहे हैं, चीत्कार कर रहे हैं, अपने प्राणों पर आए हुए संकट से अपने आप को बचाने का प्रयास करते हैं और लेकिन वो इतने उलझ जाते हैं उस धूल के गुबार में, धूल के चक्कर में कि उन्हें कोई रास्ता दिखाई नहीं देता है। इस तरह से कलपते हुए कलपते हुए हाथियों का एक शब्द चित्र यहाँ पर कवि चंद बरदाई ने प्रस्तुत किया है और मद और लाज शब्द जो है उन्होंने विशिष्ट ध्वनि के लिए वहाँ पर प्रस्तुत किए हैं। मदम तजिए लाज उमग मगी है, और जहाँ पर वो बताते हैं कि वो अपने मद को त्याग देते हैं और लार टपकाने लगते हैं अपने प्राणों का संकट जो उन पर आता है उसको बचाने के लिए, अपने प्राणों को बचाने के लिए। युद्ध क्षेत्र में जो हाथियों की भगदड़ मचती है उस हाथियों की भगदड़ के दृश्य बिंब को उन्होंने प्रस्तुत किया है, भयानक रस की सृष्टि की है और बड़े ही युद्ध क्षेत्र में जो भयानक रस होता है जिस तरह से वो उन्होंने उपस्थित करने में, उसे संचरित करने में सफल हुए हैं और अनुप्रास अलंकार का भी प्रयोग उन्होंने बड़ी कुशलता के साथ में किया है। तो कुल मिलाकर हम ये देखते हैं कि इन इन सारे युद्ध वर्णनों में किस तरह से चंद बरदाई जो हैं वो युद्ध का सजीव चित्रण कर पाने में सफल होते हैं। इस प्रकार हमने देखा कि पद संख्या साठ से लेकर पद संख्या चौंसठ तक कवि चंद बरदाई ने इन इन पदों में युद्ध का सजीव चित्रण किया है और वह कौन सा युद्ध? राजा पृथ्वीराज और शहाबुद्दीन गौरी की सेना के मध्य जो युद्ध हुआ है उसका उन्होंने इनमें वर्णन किया है। और बीच में उन्होंने अलंकारों का सुंदर प्रयोग किया है, दृश्य बिंब प्रस्तुत किए हैं, पद मैत्री उन्होंने प्रस्तुत की है, अनुप्रास अलंकार तो है ही, और गज जूत परिकोप केहरी समान, यहाँ उपमा के माध्यम से निदर्शना अलंकार भी है, प्रतीत होता है। तो इस तरह उन्होंने बड़ी सहजता और स्वाभाविकता के साथ में युद्धों का वर्णन किया है। और जब हम पृथ्वीराज रासो, पदमावती समय के माध्यम से पृथ्वीराज रासो की रस योजना पर बात करेंगे तो ये सभी पद जो हैं वो भयानक रस के लिए, वीर रस के लिए और विभत्स रस के लिए विशेष रूप से वहाँ पर उदाहरण स्वरूप प्रयुक्त किए जा सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।